नमस्कार सातियों फिर से स्वागत आए आपका एक नई ब्लोग में आज हम चलते हैं कानपूर और कानपूर की कुछ फेमस चीजें हैं वो हम आपको दिखाएंगे जैसे की घंगा वैराज या फिर सेंट्रल स्टेशन का एक मॉडल बना के रखा है वहां पे शेलफी पॉइंट मैगी पॉइंट और साथ में हम दिखाने वाले हैं अटल घार जिसका उद्गाटन हमारे देश के मानी प्रधार मंतरी श्री नरेंद मोदी जी ने किया था तो आए हमारे साथ तो यह आप देख रहे हैं परिवर्तन सेंट्रल तो यहां पर हम आपको दिख आते हैं आप कानपूर सेंट्रल इस्टेशन तो गए होंगे तो हूब हूब बिलकुल उसी की तरह यहां पर बना दिया गया है बहुत ही खुब्सूरत है बुकिंग बिंडो टिकेट किड़की सारा कुछ यहां पर जियों कात्यों दिखाया है बहुत ही शुंदर बनाया है तो यहां से मैं निकल लाता हूँ तो सोचा कि आपको भी इन चीजों के नजारे करवा दिये जाएं यह देखिए कितना सुंदर बनाया यहां पर तिच्छा कच यानि की बेटिंग रूम बिलकुल हूब हूब बनाया गया है जैसे सेंट्रल स्टेशन है हमारा कानपूर का बिलकुल बैसे यहां पर मॉडल बना दिया गया है तो आई एक बार पूरा मॉडल दिखाते हैं दूर से देखने में तो ऐसा लगता है कि जैसे हम सेंट्रल स्टेशन पर ही आ गये हैं लेकिन जब गौर से इसको देखा जाता है तो लगता है कि यह सेंट्रल नहीं है चल करके आपको दिखाएंगे अब हम निकल पड़े हैं गंगा बैराज की तरफ कानपुर को बड़ा ही साप सुंदर बना दिया गया है पहली बार देखके बड़ा ही अच्छा लगा रास्ते बहुत खुबसूरत हैं फूल पौदों से भरे पड़े हैं चावराहे तो इतन हमारे साथ और इन खूबसूरत नजारों का लुट उठाते रहिए यह गंगा बैराज यहां से चालू हो जाता है गंगा जी के ऊपर सुंदर पुल बहुत से सैलानी यहां पर नजारे देख रहे हैं एक तरफ बहुत सारा पानी भरा पड़ा है यहां पर पानी को रोका गय है और दूरसरी तरफ चैनलाइज करके पानी को निकाला जा रहा है तो यह देखे कितना सुंदर नजारा यहां से देख रहा है आसमान में भी बादल चाय हुए हैं और अभी सुबह का समय है हम लोग आठ बजे यहां पर पहुंच गए हैं तो बहुत ही शुंदर द्रस यह में देख रहे हो हाँ नीचे गंगा जी वाहे हैं बांद बनाया हुआ हूआ है बहुत यहां पर जली जल दिख रहा है और इस तरह बहुत तो यहां पर हवा बड़ी थंदी आ रही है तो एक बार गाली को रोक करके यहां पर एक वीडियो बना रहा हूं वन आ गया यहां पर गाली रोकने का तो दोस्त अब आगे चलते हैं कि अब अब आगे चलते हैं अब होचे हैं कानपुर की आन वान और सान यह सेलफी पॉइंट है अगर कानपुर अगर आप आए हैं तो यहां से निकल लाता सोचा यह भी आपको दिखा दूँगा कि कुछ ही आगे बढ़े थे तो हमने देखा यहां पर मैगी की बहुत ही शुंदर सुन्दर सी सौप लगाई हुई हैं रेत के ऊपर चाता लगाया हुआ है चार पांच कुरसियां डाली हुई हैं बहुत ही शुंदर फूल लगाए हैं तो सोचा कि क्यों ना मैगी का जबाब है और एनों ने एक्स्ट्रा यहां पर मसाला डाल रहे हैं इसमें करेसाब हमें मसाला अच्छा ज्यादा मसाला अच्छा लगता है तो बहुत ही मौज कर रहे हैं इंजॉय कर रहे हैं माइगी पॉइंट पर आप लोग देखते रहें कितना सुन्दर नजा रहा है यह है गंगा वैरा से थोड़ा आगे बढ़ेंगे तो आपको बहुत सारे माइगी पॉइंट मिल जाएंगे यहां पर जहां पर आप माइगी कालूत पुठा सकते हैं अब हम आचुके हैं अटल गाट पर यह आप देख रहे हो प्रबेश द्वार तो अंदर चलकर के दिखाएंगे आपको अंदर का व्यू कैसा है आई एक है यहां की सुंदरता देखते ही बनती है बहुत अच्छे पेड़ पौदों से इस घाट को सजाया गया है और आप देख लीजिए का कितना सुंदर नजारा है यहां का सामने गंगा मिया है यह देखिए नीचे गंगा मिया बह रही है और नीचे कुछ भक्तगण इसनान भी कर रहे हैं ये सामने आपने देखा है कि सेलफी पॉइंट टाइप के बनाए गए हैं जहाँ पर जाकर के सालानी गंगा मईया का आनन्द लेते हैं तस अश्य ऑब यह थ यह देखें यहां के जो घ्राट हैं सिड्टियां हैं वहम आपको दिखा रहे हैं और सामने एहां से बैराज का बहुत संदर नजारा दिखता है जो critically और घराज इन करते हैं बहुत सारी नावे खड़ी हुई है और लोग नहां रहे हैं आज पूड़मा का दिन है दोस्त यह है अटल घाट और इसका सुवारम जो है उद्घाटन जो है मोदी जी ने किया था और यहीं वो सिद्धियां है जहां पर मोदी जी फिसल गए ते और गिर गए तो इन सिद्धियों को एक बार तोड़कर के दुवारा बन बया गया है तो बैराज का नजारा एक बार फिर से देखते हैं सुन्दर घाट यहां के और हलकी हलकी दूप आ रही है दूब में पेड़ पोदे जो है वो और ज्यादा खिल गए हैं हलांकि साम को यहां पर बहुत बड़ी भीड़ होती है लोग बोटिंग भी करते हैं और यह सोच लो कितना सुन्दर बाक यहां पर लिखा है इन सब चीजों को देखने के बाद हम बापस अपने घर की तरफ निकल चुके हैं तो दोस्त मुझे लगता है कि यह छोटा सा ब्लॉग आपको पसंद आया होगा पसंद आया है तो एक लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब कर ल आप